Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग अस्तर वाले ब्लाउज की विद एल्बो स्लीव्स ब्लाउज की सिलाई सीखने वाले हैं। तो इसके लिए मेरे पास बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रहा था। तो देखो, जो हमने इसकी कटिंग भी सीखा है, तो अगर आपने नहीं देखा है कटिंग वाला वीडियो तो देख लेना। जैसे हमने कट किया था वैसे ही अपना फ्रंट पार्ट उठा लिया है, मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक, और बस यहाँ पर हमने साइड साइड से सिलाई लगा दी।
और ये सी है।
सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर हमने क्या करना है, जो हमारा मेन फैब्रिक का एक्स्ट्रा का फैब्रिक हम लोगों ने कट किया था कटिंग करते समय, उसको अब हम अस्तर वाले फैब्रिक के बिल्कुल बराबर बराबर से कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर कट कर लिया है। अब जो हमने पिन वगैरह लगा के रखा उनको निकाल देंगे। अब यहाँ पर जो हमने सेंटर पर लाइन ड्रॉ किया था उसी लाइन के दोनों साइड से हम सिलाई लगाएंगे, बीच से कटिंग कर लेंगे। इसके बाद जो हमने बेल्ट का निशान लगाया है तो बेल्ट के दोनों साइड से हम सिलाई लगाएंगे और इसे भी बीच से कट कर लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया है। तो ये हो गया हमारा एक पार्ट हमने कट कर लिया है। सेम तरीके से दूसरा पार्ट भी हम कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने इसे भी कट कर लिया। पहले सिलाई लगाना है फिर कट करना है। तो ये हमारे चार पार्ट केवल आगे वाले पल्ले के कम निकले हैं। अभी हम यहाँ पर एक एक पार्ट कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले हम अपना यहाँ पर टक्स कंप्लीट करेंगे। तो नीचे वाले टक्स को पकड़ेंगे और यहाँ पर ऐसे सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ सिलाई लगा लिया। इसके बाद यहाँ पर बाकी के बचे हुए तीनों टक्स को हम इसी तरह से कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर चारों टक्स कंप्लीट कर लेना है। तो ये हमारे चारों टक्स बन के रेडी हो गए हैं। अब यहाँ पर हम अपने बेल्ट का निशान, बेल्ट को जोड़ेंगे। तो इस तरह से ये हमने बेल्ट लिया और बेल्ट लेने के बाद यहाँ पर हम इसको ऐसे फोल्ड करें, मतलब इस तरह से रखेंगे और रखने के बाद यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे, अपनी बेल्ट को जोड़ लेंगे। तो जैसे गोलाई में हमने यहाँ पर कट किया था वैसे ही गोलाई में इसको जोड़ना है। और जोड़ने के बाद यहाँ पर अब हम ऊपर से सिलाई लगाएंगे फिनिशिंग वाली। तो आप इसके एक नीचे से भी सिलाई लगा सकते हो, वरना एक ही सिलाई बहुत मतलब काफ़ी है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर अपनी बेल्ट जोड़ लिया, टक्स कंप्लीट करा। अब जैसे हमने ये वाले पार्ट जोड़ा है सेम ऐसे ही दूसरा पार्ट भी हमने जोड़ लिया है। अब यहाँ पर हम हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो देखो यहाँ पर हमें अपनी हुक पट्टी के लिए, घटवा पट्टी के लिए केवल अस्तर की पट्टी चाहिए और बढ़वा पट्टी के लिए मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक दोनों चाहिए। तो चलो यहाँ पर सबसे पहले हम घटवा पट्टी लगाना सीखते हैं। तो इस तरह से पट्टी को रखा और आगे से एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया। इसको पूरा ओपन करेंगे, जो मार्जिन है उसको अस्तर की साइड को पट्टी की साइड को फोल्ड करते हुए एक बार सिलाई लगा दिया है। अब हम इस पट्टी को पूरा अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। तो बड़ी बखिया से अब हम सिलाई लगा देंगे। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है।
तो देखो इस तरह से ये हमारा एक पार्ट कंप्लीट हो गया घटवा पट्टी। अब हम बढ़वा पट्टी बनाएंगे। तो इसके लिए हमें बड़ी बखिया से चारों साइड हमें मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेना है। एक साइड से हम इतना कपड़ा बचा के रखेंगे मेन फैब्रिक का, जिसको हम इस तरह से अंदर की साइड को फोल्ड करके सिलाई लगा लिया है। फिर इस पट्टी को हम इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। अब इसको पूरा ओपन करेंगे, जो हमारी पट्टी है उसको हम अपने अस्तर वाले मतलब पट्टी की साइड को मार्जिन को फोल्ड करेंगे और इसको इस तरह से एक बार फोल्ड करेंगे और हाथ से प्रेस करेंगे और यहाँ पर अब हम ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं कि हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। अब इसके बाद देखो यहाँ पर हमारा गला बचा है, तो गला बनाएंगे। तो गले बनाने के लिए हमने जो और पट्टियाँ कट की थी उनको ले लेंगे। तो ये हमने और पट्टियाँ ले ली हैं। अब इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड करके लेंगे और आगे की साइड से इसको बराबर कट कर लेना है। इस तरह से अगर बराबर है तो ठीक है, ऐसे ही रखना है और यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देनी है। तो बस इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया। आगे से कट करेंगे जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक है और फिर इसके बाद अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो हमारा मार्जिन एक्स्ट्रा का है, जैसे कहीं पे मोटा है तो उसे हम कट कर देंगे बराबर से, जिससे कि हमारी पाइपिंग भी बिल्कुल बराबर आए। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को करेंगे और यहाँ पर एक रोल बनाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर हमने एक रोल बनाना है। ये हमने यहाँ पर रोल बनाया और ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हम ये सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। अब जैसे हमने यहाँ पर देखो कितनी फिनिशिंग आई है हमारे पाइपिंग में। अब जैसे हमने ये वाली पाइपिंग कंप्लीट किया है ना, सेम ऐसे ही दूसरी वाली पाइपिंग भी कंप्लीट कर लेना है। तो बस और एक पट्टी से हमने इसको भी कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपनी घटवा पट्टी को बढ़वा पट्टी के ऊपर ऐसे रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर हम इसे पिन से सिक्योर कर देंगे इस तरह से। तो ये हमने यहाँ पर इसे पिन से सिक्योर कर लिया है। अब इसको हम साइड में रखते हैं। हम अपना बैक पार्ट ले लेंगे। तो बैक पार्ट को हमने लिया। बैक पार्ट को हम अपने मेन मतलब पहले देखो यहाँ पर हम पैटर्न देख लिया है कि किस तरह का बना हुआ है। तो थोड़ा सा गले का डिज़ाइन भी वैसे ही बनाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर हमें अपने फ्रंट पार्ट में कटिंग करते समय गले की विड्थ दो इंच रखी थी, तो बैक पार्ट की भी दो इंच ही रखेंगे। और बस यहाँ पर इस तरह से इसकी लंबाई जितनी लेनी है उसमें हाफ इंच प्लस करके लिया और इस तरह से अंदर से एक इंच पर निशान लगाया और उसी निशान से हम इस तरह से एक लाइन खींच देंगे। तो ये हम जैसे ब्लाउज़ में डिज़ाइन बनी हुई है उसी तरह की डिज़ाइन तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये हमने यहाँ पर बीच से इसे कट कर दिया। तो अभी बहुत छोटा गला लग रहा है, तो अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा बड़ा करेंगे।
तो अभी इतना छोटा हम इस गले को नहीं रखेंगे। तो अब चलो इसको फिर से डबल करते हैं। तो इसको हम थोड़ा सा डीप और करेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसको फोल्ड करा। फोल्ड करने के बाद इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे कट कर दिया है। तो ये हमने इसे डीप कर लिया। अब डीप करने के बाद ये हम अपना मेन फैब्रिक सीधा साइड रखेंगे। सीधे साइड में हमने अपना अस्तर वाला फैब्रिक रखा है। गले पे सिलाई लगा लेंगे, नीचे सिलाई लगा लेंगे। तो हमने पिन से सिक्योर कर लिया जिससे कि हमारे कपड़े इधर उधर ना भगें और आराम से सिलाई लगा सकें। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब इसके बाद अंदर की साइड जो हमारा फैब्रिक है उसे कट करके निकाल देना है, कहीं कहीं पे कट्स लगाने हैं। और फिर इसके बाद कट लगाने के बाद इसको हम पूरा सीधा करके ले लेंगे और फिर यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे अपने गले पे। तो बस इस तरह से ये हमने यहाँ पर पूरे गले पे सिलाई लगा लेना है। ये हमने सिलाई लगा लिया। और इसके बाद नीचे की साइड भी हमें फिनिशिंग वाली सिलाई लगा देनी है। तो ये हमने यहाँ पर इसे भी सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपना मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक जोड़ लेंगे जो हमारा साइड का बचा हुआ है। तो बस मेन फैब्रिक और अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेते हैं। जो हमारा एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम इसको ऐसे ही रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर हम अपने डॉट का निशान डालेंगे पीछे के पल्ले में। ये हमने डॉट का निशान डाला। सेम तरीके से दूसरे साइड भी डाल लेंगे। तो आप इंची टेप का यूज़ कर सकते हो। बिल्कुल सेंटर से चार, देखो ये बहुत कम साइज़ का है तो हमें तीन इंच लेना है और ऊपर की साइड चार इंच, ठीक है, डॉट का निशान। और बस इस तरह से ये हमने डॉट का अपने अन, मतलब अंदाजे से हमने लगा लिया है और बस यहाँ पर ऐसे ही सिलाई लगा देनी। ये हमने डॉट कंप्लीट कर लिया है। अब जो हमने आगे का पल्ला कंप्लीट करके रखा था उसको ऐसे रखेंगे और रखने के बाद मतलब दोनों के सीधे साइड अंदर के साइड को रखेंगे। बस इसके शोल्डर जोड़ लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर शोल्डर जोड़ लेना है दोनों के। तो ये हमने यहाँ पर दोनों के शोल्डर जोड़ लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपनी फिटिंग डालेंगे। तो सीने का नाप डालेंगे, कमर का नाप डालेंगे। तो सीना जो भी साइज़ था उसका हम हाफ करके यहाँ पर निशान लगाएंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सोलह इंच पर निशान लगाया। नीचे कमर का निशान डालेंगे तो जो भी हमारा कमर साइज़ था कमर का हाफ करके निशान डाल देना है। अब इसके बाद यहाँ पर सीने से और कमर के निशान से हम इस तरह से लाइन खींच देंगे। सेम तरीके से दूसरे साइड भी लाइन खींच देनी है। उसी लाइन के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे और एक सिलाई उसके बाहर से लगा देंगे। इसके बाद यहाँ पर जो हमारा फ्रंट पार्ट का मार्जिन है उसको हम बराबर से कट कर देंगे और कट करने के बाद जो हमारा पीछे के पल्ले की मार्जिन है उसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और फिर अंदर की साइड को पूरा फोल्ड कर लेंगे और ऊपर से सिलाई लगा देंगे जिससे कि हमारे धागा वगैरह बाहर नहीं निकलेंगे और हमारे ब्लाउज़ में देखने में अच्छी फिनिशिंग रहेगी। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया, सेम तरीके से दूसरे साइड भी सिलाई लगा दिया है। अब यहाँ पर हम अपनी स्लीव्स बनाएंगे। तो स्लीव्स बनाने के लिए सबसे पहले हम जो हमारी स्लीव्स है इसमें हम फ्रिल लगाएंगे आगे की साइड। तो सबसे पहले हमें फ्रिल लगानी है तो हमने दो इंच की चौड़ाई में और लंबाई आपको अपने स्लीव्स के अकॉर्डिंग रखनी पड़ेगी। और बस इस तरह से हमने फ्रिल बना के तैयार कर लिया है।
अब तैयार करने के बाद यहाँ पर फ्रिल को हम ऐसे रखेंगे। तो इसको हमने ऐसे रखा, देख सकते हो मार्जिन को हमने बाहर की साइड को रखा है और बस इस तरह से फिर इसको ऐसे रखेंगे। बीच में हमारी फ्रिल रहेगी मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक के, और मेन फैब्रिक के सीधे साइड में हमने अपना अस्तर रखा हुआ था। और बस यहाँ पर अब हम सिलाई लगाएंगे जो हमारा मार्जिन है अस्तर की साइड को फोल्ड करते हुए। फिर इसके बाद इसको ऐसे कर लेंगे और सीधा करने के बाद ऊपर से सिलाई लगा देंगे। ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया। अब इसके बाद हम मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेंगे। तो बस यहाँ पर हम इसे जोड़ लेते हैं, बड़े बखिया से यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखो इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया। इसके बाद जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें कट कर देना है। तो ये हमारी देखो कितनी फिनिशिंग से हमारी फ्रिल लग गई है, कहीं पे भी मार्जिन नहीं दिख रहा है और आसानी से फ्रिल भी लग गई है। सेम तरीके से दूसरी स्लीव्स हमने तैयार कर लिया है। इसको हम इस तरह से डबल फोल्ड करके रखेंगे। आगे की साइड यहाँ पर हम फिटिंग का नाप डालेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर निशान लगाया और बस इस तरह से यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ये हमने यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लिया। अब उसी लाइन के ऊपर यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। अब अपनी स्लीव्स को सीधा कर लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर अपनी स्लीव्स को सीधा करके ले लिया है। अब जो हमारा ब्लाउज़ है इसको हम उल्टा करके लेंगे और स्लीव्स को सीधी करके। अब जो स्लीव्स का हमारा हाफ इंच डाउन होता है उसे हम ऊपर की साइड को रखेंगे। तो ये स्लीव्स इधर की है और ये वाली स्लीव्स इधर की। अब चलो इस स्लीव्स को हम अपने आर्म होल के अंदर ऐसे डालेंगे। ये हमने यहाँ पर डाल दिया और डालने के बाद दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर से नाप लेंगे। दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर आनी चाहिए। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे नाप लिया और यहाँ पर जो हमारी गोलाई है तो देखो जो मार्जिन है उसको अच्छे से फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। तो ये हमने यहाँ पर इस तरह से सिलाई लगा लेनी है हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया पूरे में और ये हमारी पूरी गोलाई की मतलब पूरी स्लीव्स लग चुकी है। अब जैसे हमने ये वाली स्लीव्स को लगाया है ना, सेम ऐसे ही दूसरी वाली स्लीव्स को भी लगा के कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमने दोनों स्लीव्स लगा लिया। अब नीचे का बॉटम कंप्लीट करेंगे तो बैक पार्ट का तो हमारा कंप्लीट ही है, फ्रंट पार्ट कंप्लीट करेंगे तो इसको नीचे से हमने इस तरह से कट करा। अब कट करने के बाद यहाँ पर जो हमने पिन वगैरह लगा के रखा है इनको निकाल देंगे। निकालने के बाद जो हमारा मार्जिन है दोनों का फ्रंट पार्ट की साइड को फोल्ड रखेंगे और रखने के बाद यहाँ पर नीचे से इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये हमने फोल्ड करा और फिर इसके बाद अंदर की साइड को पूरा फोल्ड करेंगे, हाथ से प्रेस करेंगे और ऊपर से सिलाई लगा देंगे बड़ी बखिया से। सेम तरीके से दूसरी साइड भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। तो ये हो गया हमारा ब्लाउज़ पूरा रेडी। I hope आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में आ गया होगा और जो भी समझ नहीं आया है आप मुझसे कमेंट्स करके पूछ सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आया है, समझ आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।